नमस्कार, आप सभी का MS Classes में स्वागत है, आज हम पढ़ेंगे रिती सिध्धान्त। अब रिती सिध्धान्त का प्रारंभ कपसे स्विकार किया गया है, यह एक विवादा स्पत प्रश्न है, आचारे भरत के नाठी शास्त्र में व्रती का उलेख प्रदेशा भी धन्य से संभन्द मिलता है, रिती का संभन्द प्रदेशा भी धन्य से है, राशेखर भी उनके अ आचारि भरत प्रदेश के क्रम में पातरों की भाशा में वेशिष्ट को निर्दिष्ट करते हैं वे कहते हैं मागधी प्राच्य अवंतीजा दशनात्या ऐसा प्रतीत होता है कि प्रदेशा भी धानी के क्रम में विविध नाटक तथा कथन शेलियों का विकास हो चुका था और प्रथम शती से लेकर छटी शती तक काविशली के रूप में इन विशिष्टताओं को और भियदिक स्पस्ट करने की चेश्टा की गई बान भट का शलोक इस तथी को पूष्ट करता है आचारी वामन भी सरप्रथम इसी प्रदेशा भी धन्यवाद को आधर बना कर मार्ग रीती का विवेचन करते हैं काश्चित मार्ग विभागार्थ मुक्ता प्राग्यम लंक्रिया हिंदी में रीती सिधांत के प्रथम प्रस्तोता आचारी केशव दास्ची कहे जा सकते हैं उन्होंने रस की दृष्टी से भरत की चार व्रतियों का निरुपन किया है वस्तु थह केशव की कवी कुल कल्पतरू में रीती को कावे पुरुष का सोभाव और व्रती को उसकी व्रती व्यवार बतलाया है इसे सिद्ध हो जाता है कि रीती और व्रती में शूष्म भेद मानते थे संभवतह उन्होंने कुंतक के कवी सुभाव का अधार लिया है इसके अलावा व्रत्यानुप्रास में उन्होंने उपनागरी का इतियादी व्रतियों का विवेचन भी किया है कुल्पति मिश्र ने रस रहस्य में रीती के मूला धार गुणों और रीती की परियाय व्रतियों का वर्णन का विप्रकाश के अधार पर किया है देव ने गुणों और रीतियों का अधुएत सम्ध स्थापित किया है तथा चार रीतियों के नाम लेकर उन गुणों को रीती कहा है उन्होंने दंडी तथा वामन के दस गुणों के साथ अनुपरास और यमक को भी गुणों का स्थान देकर उनकी संख्या बारा कर दी है गुणों की वासना भी मानव चित्वरती में मानी है और गुणों का वर्गी करण भी किया है। इन्होंने रसों का भी रीती कारिन और गुणों का स्थाई और अपरिहार ये समध माना है। आधुनिक हिंदी आलशनक शेत्र में कतिपे प्राचीन परंफरावादी विचारकों के दर्शन होते हैं। कनहिया लाल पोधार ने ममट की उपनागरी का कोमल और परुशा का वर्णन ममट का अनुवाद मातर है। मिश्र बंधू ने साहित्य परिजात में रीतियों का विवेचन किया है। किन्तु उनमें मोलिक्ता की द्रश्टी होती है। और हिंदी की प्रकरती का भी इसमें पूरा ध्यान रखा गया है। अर्जुन दास केडिया ने भी भारती भूशन में रीतियों का विवेचन किया है। इस दिशा में राम दहिन मिश्र का कावे दरपन अत्यांत महतुपुन ग्रंथ है। इसमें गुण, रीती, वृती इन तीनों का सुक्ष्म अध्यान किया गया है। जिसमें कावे प्रकाश के अलावा अन्य संस्क्रत गरंथों का भी आधार लिया गया है। मिश्र जी ने भरत, वामन, विश्वनात, जगनात, भोज, इतियादी के मत को लेकर के मत का ही समर्थन किया है। आधुनिक युग में नई शेली की आलोचना पर पाश्चाती आलोचना शेली का विशेश प्रभाव परिलिक्षित होता है। आचारिय महाविर प्रसाद द्वेदी ने वर्ड्स पर्थ के समान बोलचल की साधरन शेली का समर्थन किया। इस प्रयास में संभवता उन्हें सफलता न मिल सकी। शम्त सुंदर्दास ने कावे की बुध्धी तत्व, कलपना तत्व और भाव तत्व के अतिरिक्त एक शेली तत्व और माना है। उनकी द्रश्टी में शेली का तात्परी रूप सोंदरिय, रूप चमतकार या रचना चमतकार है। किसी लेखक की शब्द योजना, वाक्यांशों का प्रियोग, वाक्यों की बनावट और उनकी धोनी का नाम शेली है। शेली के विचारों का बाहरी और प्रत्यक्ष रूप है। आचारी शुकल ने भी रीती, अलंकार, आदी, समस्त, काविय, तत्व, रस, पर्यायवाची ही माने हैं। उन्होंने कावि भाषा के विशे में मनोविज्ञानिक दरश्टी से विचार किया है। बाबु गुलाव राय ने सिधान्तों और अध्यन में रीती, गुण, व्रती का शेली के अंतरगत विवेजन किया है। उन्होंने पाश्चात्य काविश शास्त्री के प्रकाश में भरत, भामह, इत्यादी सभी के मतों का विवरण दिया है। यदपी इन्होंने मममट को उचित आदर देते हुए भी वामन के सभी गुणों का तीन में अंतरभाव करने का विरोध किया है। उनके मत में वचन के गुणों से शेली की अनेक विशेशताओं का पता चलता है। सुमित्रा अनन्दन पंत ने परंपरागत रीती का उपहास करते हुए उससे निरजीव रूडी ग्रस्त बताकर कला में अभिवेंजिना शेली पर विशेश बल दिया है। डोक्टर नगेंद्र ने कावे सिधान्तों के समान रीती सिधान्त के प्रतेक शेत्र का आधुनिक और प्राचिन दोनों पधतियों पर विचार किया है। उनके अनुसार देह का महतु देना तो आउशक है परंतु उसको आत्मा मान लेना प्रवंचना है। इसी कारण रीती संप्रदाय किसी भी रूप में जीवित नहीं रहा। रस को गोण स्थान नहीं दिया जा सकता, फिर भी वामन का सिधानती इतना सारहिन नहीं है। पाश्याति काविशास्री के अंतरगत पाश्याति आलोचकों ने भी विश्यान रूप शेली का उलेख किया है। अरस्तुने इस्तूती, करूणा, प्रोश्साहन, इत्यादी भावों के आधार पर शेली में परिवर्तन का निर्देश किया था। ड्रेमेट्रियस ने शेली के विश्या में स्पस्ट किया है कि कुछ ऐसे विश्या होते हैं जिनमें ओजस्विनी शेली उप्युक्त होती है। इसी प्रकार विशय के होते हैं जैसे युद्ध के द्रश इत्यादी उन्होंने आनंद वर्धन की भाती वर्ण ध्वनी की और भी संकेत किया है उनका मानना है कि शुरूती दूष्ट इत्यादी दोश कठोर रसों में गुण हो जाते हैं डेमिट्रियस ने शंगार इत्यादी कौमल रसों को कौमल शेली में लिखने का आदेश दिया है शब्द की संगितात्मक अभीवियन जिना शब्द गुण और शब्दालंकार में आती है कल्पना की द्रश्यमान अभीवियन जिना अर्थ गुण और अर्थालंकार के अंदर आती है होरेस ने शब्द चेन के विशे में काट छाट कठोड शब्दों की संदर्ता और शक्ति तता गरीमा शुनिया शब्दों के भहिषकार का उपदेश दिया है किन्तु प्रचली शब्दों का भहिषकारना करने का निर्देश भी उन्होंने किया है लोजाइनस ने महान शेली को आत्मा की प्रतिधुनी माना शोपन हावर ने शेली के विशे में सपस्ट कहा है कि किसी भी लेख में सपस्टतम, सुंदरतम और शक्तिवान शब्द होने चाहिए इस तरह लेख के तीन गुणों का उलेख माना गया सपस्टता, सुंदरता और दोनों का निशकर्ष शक्ति निकाला गया है इतने स्पाष्ट और निश्चित और इतने उचित जितने भी कमी संभव हो या तभी संभव हो सकता है जब ऐसे शब्दों का परियोग किया जाए जहां जिनका आर्थ न कम हो और न अधिक जिनका आर्थ न संध्या जनक हो और नहीं कुछ और हो शोपन हावाट शक्ति के लिए न तो व्याकरण के बलिदान के पक्षपाती हैं और नहीं इस पश्टता का ही बलिदान करना चाहते हैं उनकी अनुसार लक्ष बेद ही शेली की सबसे बड़ी विशेश्टा मानी गई है यदि शब्द उस लक्ष के अतिरिक्त भर दिये जाते हैं तो विचारधारा असपस्ट हो जाती है प्रतेक व्यार्थ शब्द अर्था भी व्यक्ति का बाधक हो जाता है वामन के अर्थ में वेमल्य का संभवता यही आशय हो रीतियों की संख्या के विशे में समता भी पाश्चाति साहित में देखी जा सकती है दंडी के समान ही अरस्तु ने सुकुमार प्रकार की एक शेली मानी है और उसका विरोध आडंबर पूर्ण तथा अलंकार गरभित शेली से माना है उन्होंने शेली को शब्द संखंटना और वर्ण से संभद किया है और उसे कभी संभद करने का निश्यद भी किया है अरस्तु के बाद गंभीर अपरिचित वो मध्यम शेलीों की बात की जाने लगी थी जिसका उदेशिय प्रभावत पादन प्रसादन वो नियमन रहा इस तरह वामन की रीति सिधान्त वस्तूत एक कावे सिधान्त तो कावे शेली का भाती रहित सर्वांगिन सिधान्त भी न बन पाया वामन ने अलंकार की तुलना में रीति को प्रमुक्षता दी जबकि अलंकार वादियों ने अलंकार को प्रधान माना वामन का यह प्रयास कावे चिंतन का सुभाविक विकास था क्योंकि अलंकारों को कावे सुंदरी का मूल कारण माना जाता पर रस और विशय के अनुकूल, शताब्दी और पदावली में जो परिवर्टन होता गया उसका विचार अलंकार सिधान्त में नहीं किया गया अलंकार वादियों ने रस गुण आदी को अलंकारों के अंतरगत खीजने का पर्यास तो किया किन्तु विहवार में अलंकारों से तातपरे शलेश उपमा आदी शब्दार अलंकार ही मानिय रहा अतर अलंकारों को कावे का प्रमुख धर्म मानना वामन को उचित नहीं लगा समगर भाषा शेली को छोड़ कर उसके एक अंग अलंकार को आत्म तत्म रूप कैसे माना जा सकता था वामन ने रीती अथार्थ समगर पद रखना को कावे की आत्मा ये प्रधान तत्व घोशित किया वामन की यही महत्व पूर्ण देन थी कि उन्होंने अलंकार के स्थान पर समगर शेली के महत्व की ओर कावे शास्तियों का ध्यान आकरश्ट किया वामन ने अलंकार वादियों की तरह भाव विचार, संस्क्रती, जीवन द्रश्टी, आधी विशे समगर पहलों पर विशेश विचार नहीं किया था अपनी रीती में इन अंतरंग तत्वों का कुछ भी विनियोग नहीं है कावे भाषा शेली सिधान्त की रूप में भी वामन आधियाचारियों की द्रश्टी परंपरागत दस गुणों तक ही सिमित रह गई दंडी ने स्पश्चता के साथ रीती को कवी का नीजी प्रयास गोशित किया और रीती को कवी की रूची और मना प्रवर्ती से संभन्दित करने की कामना की वामन ने दंडी के इस मूल तत्थ्य को आगे भढ़ाने का स्थान पर रीती में व्यक्तित्व का ध्यान ही भुला दिया गुण को उन्होंने रीती का धर्म माना किन्तु गुण आदी शेलिगत विशेश्चताय रसान भूती में साह्यक सिद्ध होती है इस तत्थ्य को वामन न पा सके इस कारण उनकी गुण समधी धरना भी ठीक दिशा ग्रहन नहीं कर सकी वामन के द्वारा प्रस्तूत रीती सिधान्त एक विशिष्ट प्रकार की पद रचना है जो गुणों से निर्मित होती है गुण रीती पर आश्रित है इसी रीती को वामन ने अपने कावी की आत्मा माना था वामन ने रीतियों का स्वरूप निर्देशन करते हुए समास बद्धता की ओर संकेत किया था इसी आधार पर आनंद वर्धन ने रीती के स्थान पर संगहंटना शब्द का प्रयोग किया इसे केवल समास बद्धता से ही संभंधित कर दिया गया था इसी संखटना शब्द के अधार पर ममट ने रिती का नवीन लक्षना प्रस्तूत किया ऐसी पद संखटना रिती कहलाती है जो अथार्थ गुण व्यंजक वर्णों पर आश्रित रहकर रस का उतकर्ष करती है वामन ने रिती के गुणों को आश्रित किया था और रिती को कावी की आत्मा माना था रिती का मूल अधिस्ठान गुण है वामन ने 10 शब्द गुणों और 10 अर्थ गुणों का विभाजन वर्गी करण कर कावी के मूल तत्मों को आत्म साथ कर दिया था विशेश रूप से अर्थ गुणों को इतना अथिक विस्तार कर दिया कि उसमें राग तत्व, बुध्धी तत्व, कलपना और शेली ये चारों तत्व समाविस्ट हो जाते हैं इसी प्रकार शेली कत विशेशताओं का भी गुणों में ठीक रूप से अंकलन किया गया शेली अत्वारीती की प्रतिष्ठा स्वता ही महत्वण सिधान्त है संस्कृत शाहित शास्त्र के आचारियों में ऐसा कोई भी नहीं जो अभिव्यक्ति को महत्व न देता हो या कावी शेली में भी एक ऐसा तत्व है जो कावी को शास्त्र से प्रत्थक करता है अथा शेली कत विशेशता कावी में निसंदेह स्पर्णि होती होई रिती कावी का एक नित्य धर्म कावी भी रिती निष्ट होता ही है रम्नियता ही कावी का एक मात्र उपास्य तत्व है और रम्नियता भाव भी होती है रिती की योजना भाव की द्रश्टी से ही की जाती है इसमें संदेह नहीं कि कावी की आत्मा तो भाव या रस ही है रीती भावावी व्यंजन की साथ ही का भाव की आत्मा को अभिव्यक्त करने वाले शरीर को ही आत्मा कहना वामन ने रस को उचित महत्व नहीं दिया कांति गून के अंतरगत रस को समलित किया गया है जो गोडी रीती का विशेश गून है गोडी रीती वामन के अनुसार वांचनिय नहीं होती इसी तरह रस को उचित महत्व ना देने के कारण रीती सिधान्त अपने में अपूर्ण है इस विशे में आनंद वर्धन का यकथन ध्यान देने योगी है कि रीतीयों का प्रवर्टन कावयत्मा के अनुसंधान की एक चेश्टा थी ध्वनी वादी आचारियों ने भी रीतीयों को रस के प्रत्यक्ष तथा नित्य धर्म माना अलंकार शरीर के माध्यम से आत्मर रूप रस को भुशित करते हैं किन्तू जीतियों प्रत्यक्ष रस की ही उपकारक होती हैं जब तक कोमल भाव को कोमल शब्दों में अभिव्यक्त नहीं किया जाएगा तब तक श्रंगारादी रस निश्पन हो सकते हैं इसी प्रकार कठोर रस के लिए कठोर शब्दों वा अर्थ दोनों की आविशक्ता होती है अर्थ में भी कठोरता और कोमलता को रीतियों के शेत्र में सनिविष्ट कर वामन एक प्रकार से उन्हें रस कानिवारे नित्य धर्म घोशित किया